नवाश्कार मैं अंजली विछुड़ा स्वागत है आप सभी का दो नियोज में आपको बताते हैं कि दिली के वक्या मंतरी आर्विंद के जिवाल की सुबाइक अरजी की बात निकल कर सामने आई जहां पर यह कहा जा रहा था क्यों का शुगर डैवल बर रहा है और इसी पूड़ी मिठाई और आम आते हैं ताकि अर्विंद के जिवाल का वजन और शुगर दोनों बढ़ जाए और उन्हें बाहर जाना पड़े मेडिकल ग्राउंड पर उन्हें उनकी अर्जी एकसेट हो जाए और उन्हें राहत मिल जाए वह बेल पर बाहर चले जाए जहां ब जहर होता है और ऐसे में केजवाल के घर से लगातार यह जहर परोसा जारा अर्विंद केजवाल के कहने पर ही ताकि उनका शुगर लेवल बढ़ जाए और फिर उन्हें चुट्टी मिल जाए कि उन्हें जमानत मिल जाए इसे बात को लेकर जब इडिन अभी खुलासा किया है तो इस खुलासे के बाद अर्विंद के जिवाल अपने ही पेच में फस गए और उसके बाद अब अर्विंद के जवाल के वकील द्वारा वह अर्जी जिसमें उनके डॉक्टर द्वारा नियमित चैकप की बात कही जा रही थी उस अर्जी को वापस ले लिए गया है उन ने कोट में दावा किया है तो दिली के मुख्यमंत्री और वंद के जवाल शराब घुटाले मामले में तिहार जुल में बंद है इस बीच दिली के राउजवनी कोट में के जवाल की आचका पर सुनवाई के दौरान इडी ने दावा किया कि वह मेडिकल आधार पर जमानत लेने के लिए जानबूच कर मीठा खा रही है ताकि इससे उनका शुगर लेवल बढ़े और उन्हें मेडिकल के आधार पर जमानत बिल जाए कोट के समक्ष इडी ने कहा कि केजवाल को टाइप 2 डावटीज है लेकिन जेल में आलूपूडी आम और मीठा खा रही है वह ऐसा जानबूच कर कर रही है यह एक तरह से मेडिकल के आधार पर जमानत लेने का तरीका है केजवाल की सेहत को लेकर एडी ने क्या कहा है एडी ने कहा कि अधालत ने उन्हें घर का खाना खाने की मंजूरी दी है जेल ड विपरीत खाना का रहे है जिन चीजों से परहेज करना चाहिए जिन चीजों से नुकसान हो सकता है वही चीज़े जानबूच कर खा रही है ताकि मेडिकल ग्राउंड पर उन्हें बाहर जाने का मुकावल है चार्ट में क्या है आपको बतारे आलू पूरी है केला है आम है समझें की अलु पूरी आलू शुगर पेशिन को नहीं खाना होता है आम शुगर पेशिन को मना होती है और यह सारी चीजर अरविंदे क gefश वाल खाय एक हमने कभी नहीं सुना कि टाइप two डायवती से जूज रहा वैक्ति इस तरह की चीज़्ीजे का रहे है और यह सब इसलिए किया जा रहा है ताकि उन्हें जमानत मिल जा इस पर कोट ने के जिवाल के वकील से कहा कि हम जेल से इस पर रिपोर्ट मांगेंगे और आप मुझे उनका पूरा डाइट प्लान दे इस पर अब कल सुनवाई होगी इस बामले में अब शुक्रवार को जो है सुनवाई के जिवाल के वकीलों ने क्या का इडी के इंग दावों पर के जिवाल के वकीलों ने कहा कि इडी मीडिया के लिए इस तरह के वयान दे रही है क्या डायवेटीज से जूज रहा सक्ष इस तरह का खाना दिया जा सकता है अब मामला क्या है समझे अर्विन के जिवाल डायव वापस ले दी है इसी अप्लिकेशन के विरोध में एडी ने अदालत के समक्ष ये बाते कहीं है यानि ये खुलासा किया है कि जिस शुगर लेवल के बढ़ने की बात वजन बढ़ने की बात ये कर रही है जिस शुगर लेवल के बढ़ते ही उनको ये खतरा बताया जा रहा है अब दिल्ली में कथी शराब गोटाले में एडी ने मुखेवंती अरविंद केजवाल को 21 मार्ज को गिरफतार किया था इससे पहले इडी ने उन्हें मामले में पूछताच के लिए नौ समझारी किये थे अन्हें को 2 सब miel संबार वोगि तो अब देख सकते हैं कि किस सबीरे के से अरविंद केजवाल के साथिए यह कर गई और यह पता है कि दॉखने की घइबल की शुगर लेवल भड्ने के बात कई जा रहे थी दोक्टर से चक अप कर रहे यह दिकत हो जाएगा और अब सामने आया है कि अरजी इनों ने डाली थी जो आधार यह बता रहे थे उस अर्जी को भी वापस लिए क्योंकि वह अपने ही बात में अपने ही जाल में खुद भस गए है डाइट चार्ट कहती है कि टाइप टू का एक वेक्ति है जो टाइप टू डाइबर्टी से जूज रहा है ऐसे वेक्ति के लिए कुछ चीज़ें बिल्कुल जहर के समान होती है जैसे कि आम हो गया मिठाई ह आलू हो गया चौण होके शावल की ऐसी तरह चीजे कöyको खाने के मना ही होती है look adalah हिर आजिका थाथ घर से ङe कहने के चीज आलू की सबजी पीश सोय झाली है और उनके जो हम जरь ऑन रहे हैं और यह सारे खादोपनि ऑस चीज़ें यह सनने दी जा रही है यह सारी तरीज है जो एक ख्यमंत्री है वो इस तरीके की चीजे खा रहा है वो भी जान बूच कर ताकि मेडिकल ग्राउंड पर जो है उन्हें लीव जो है जमारत जो है वो मिल जाए अब इस बामले पर जो वकील है वकील जोहेब आपको बता दे की बेल एकली बेल अप्लिकेशन पर सब्सक्राइब जोहेब होसेन का कहना है कि डाइट चार्ट जो है वो कोट के सामने रखा गया है इस डाइट चार्ट में मैंगो स्वीट्स और इसके बाद जो है ऐसी मीठी चीज़ें देखने करें मिली है जिसको में कोट के सामने बताया है और विंद के जिवाल खास तौर पर मीठी चीज़ें खा रहे हैं मीठे खाने खा रही है जो कि एक डायवेटीज पेशन को परमिट नहीं के जाती यानि इस मामले पर कल यानी शुक्रवार को फिर से सुनवाई होगी और इस मामले पर जो है चीज़ें निकल कर सामने आई गए इसी बीच जो याचिका इन्होंने डाली हुई थी शुगर लेवल को लेकर का जा रहा था अरविंद के जिवाल का शुगर लेवल बढ़ रहा है अर अरविंद के जवाल को डॉक्टर से लगतार जो है वीडियो कंफरेंसिंग के जरीवल्ला होगा चक्पना यर्जी भी अब इन्होंने वापस ले लिया अपने ही जाल में खुद अरविंद के जवाल फस्ट चुके हैं और उनके मुश्किले लगातार इस मामले को लेकर मेडिकल ग्राउंड पर जमानत मिल रहा है जिसके बाद अब अर्विंद के जवाल के वकील द्वारा दायर की गई आज का जिसमें शुगर को लेकर इश्यू बनाए गया था और एडी जो है और जिसमें डॉक्टर से नगतार प्रेंसिक के जरीए उनसे चकप कराने के बात करी जारती है उसर्जी को उनने वापस ले लिया है तो ऐसे पूरे मामने पर आपकी भी जुराय हो हमें कॉमेंट सेक्शन में कॉमेंट करके जरु से जरु साचा करीगेगा धन्यवाद